Hello ji, good morning. Chandigarh to Australia cycling trip का आज है Day seventy two और ये वो mama Pagal ashram है जहाँ पर मैं रुका था। दो रात मैं यहाँ ठहरा हूँ और पर्पस था यहाँ पर रह करके इनका लाइफस्टाइल को समझना और किस तरह की लाइफ है इन पेशेंट्स की उसको देखना और किस तरह से यहाँ पर ट्रीट किया जाता है। और मेरा ओपिनियन मैंने कल शाम के एपिसोड में आपके साथ यहाँ पे शेयर किया था। Overall it's a good place. देखो तुम्हारे जैसे स्टाइल है।
पहले आप हैं, मुझे लगा बनारस से टपक गए क्या भाई?
<laughs>
अच्छा रहेगा।
हाँ, तो ये है गुड्डू और इनकी कहानी आपको अलग से देखने को मिलेगी किसी अलग जगह पे। अब हम वापसी करें तो गुड्डू thank you, आपने जो इतना ख्याल रखा, इतना बढ़िया खाना खिलाया मुझे। मिलते हैं अभी।
ने, ने,
ये ये सब यहाँ के अच्छे अच्छे से लोग हैं, आ जाइए। <laughs> ये भी हैं। तो अब चलते हैं, सफ़र शुरू कर रहे हैं। Bye bye.
Bye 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 करते। हाँ बाय।
आज हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और ज़्यादा नहीं, सिर्फ दस किलोमीटर दूर चल के पहुँचेंगे madhavpur beach. और आपको पहले मैं बीच घुमाऊंगा और उसके बाद माधोपुर में और कौन कौन सी घूमने की जगह है उसके बारे में भी बताऊंगा और फिर कोई जगह देख के शाम को कहीं ठहर जाएंगे। तो दिन भर आज साइकिल पे निकलने वाला है, आउटसाइड लोकेशंस पे घूमते घूमते। आइए सफ़र शुरू करते हैं। पप्पू कहाँ है? पप्पू bye bye. लो जी, सफ़र हो गया शुरू। <laughs> अच्छा जी, ओके, हाँ ठीक है जी, बाय बाय बाय। सबको बाय करके निकला मैं अब। ये कोस्टल रोड है, बीच से अभी तीन किलोमीटर दूर हूँ, बीच में घना जंगल है और यहाँ से सफ़र करके अब मैं पहुँचने वाला हूँ माधोपुर। अभी भी इक्का दुक्का बैलगाड़ी आपको यहाँ नज़र आ जाती है। हाँ, दूर से जाऊँ, दूर से। <laughs> Gujarat में आजकल नारियल की खेती पे फोकस किया जा रहा है और ये अभी कुछ दिनों से शुरू हुआ है, क्योंकि मतलब जितने भी पेड़ नारियल के लगे हैं ना सब छोटे हैं अभी, जैसे अभी कुछ टाइम पहले लगाए गए हों। लगता है कि इस वक्त फोकस है इस एरिया को कोकोनट प्रोड्यूस करने वाले एरिया के रूप में डेवलप करना। हर तरफ आपको खेतों में आजकल कोकोनट के प्लांट लगे हुए नजर आ रहे हैं, जैसे कुछ टाइम पहले ही लगाए गए हों। जगह का नाम है मांडेर, ये एक गांव है और मैं इसे अभी क्रॉस कर रहा हूँ। मैं आपको ये घर दिखाने के लिए रुका हूँ। बीच में बरगद का पेड़ है, एक तरफ नए ज़माने का घर, दूसरी तरफ पुराने ज़माने का घर। मॉडर्न और ट्रेडिशन का क्या बढ़िया कॉम्बिनेशन यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। मुझे यहाँ समुद्र के किनारे पे ना कुछ मंदिर छोटे छोटे से नज़र आए, जैसे देवताओं के स्थान होते हैं, तो मैं उनको देख करके इधर मुड़ गया हूँ और एकदम किनारे पे पहुँचा दिया साइकिल को आज हमने। वाह क्या बात है। यहाँ पे एक नदी है और उसका डेल्टा पॉइंट है, यानी कि संगम की तरह है। तो रेत में तो साइकिल को धक्का मार के भी नहीं चला सकते, बुरा हाल है। <laughs> टायर कैसे मुड़ गया पूरा। अब यहाँ एक टाइम लैप्स बनता है इस तरह से खड़ी करके। ये एक जगह है बिल्कुल सड़क के किनारे पे। माधोपुर यहाँ से रह गया सिर्फ चार किलोमीटर दूर। आराम से पहुँच जाऊंगा, कोई जल्दी नहीं है। एंजॉय करता हुआ, सीनिक ब्यूटी देखता हुआ और आपको दिखाता हुआ निकल रहा हूँ। यही प्लान है मेरा आज का। तो यहाँ पर एक नदी आ रही है, उस नदी का मिलन होता है इस जगह पे और यहीं पे लोग मछलियाँ पकड़ते हैं सबसे ज़्यादा। बहुत सारे लोग हैं जो जाल लेकर मछलियाँ पकड़ने में लगे हुए हैं और ये व्यू है भी बहुत खूबसूरत। साइकिल तो पूरी धंस गई थी, धक्का मारना भी मुश्किल हो रहा था। ये सब वल्चर्स हैं, शिकारी हैं, शिकार करने के लिए यहाँ बैठे हैं। नदी का पानी बह करके आके यहाँ समंदर में मिलता है इस जगह पर, और संगम जो है, जो ये जगह है, उसी के सामने वो शिवलिंग बना हुआ है। What a nice view, isn't it? तो साइकिल लेके मैं यहाँ से नीचे उतर के आया हूँ और वो खड़ी है मेरी साइकिल वहाँ उस जगह पर।
तो आपका नाम क्या है भाई?
सुलेमान।
रहमान, सुलेमान।
सुलेमान। सुलेमान
सुलेमान। हाँ, तो रोज आते हैं मछली पकड़ने इधर? हाँ, कितनी मछली पकड़ लेते होंगे एक दिन में?
रोज। एक दिन में तो दो चार पाँच किलो पर कर ले।
क्या बात है। फिर घर के लिए होता है कि बेचते भी यहाँ के?
वहाँ पर बंदर पे बेच देते।
बेच देते हैं फिर। हाँ, बढ़िया बात है। क्या रेट चलता है इधर?
मछली का मछली ऊपर हो।
हाँ, फिर भी हाँ हाँ, एक किलो एक मछली का अस्सी नब्बे रुपये मिल जाता है अगर किलो के ऊपर है।
किलो का हो नहीं, किलो ऊपर की ना अस्सी नब्बे। हाँ हाँ, किलो के ऊपर हो।
हाँ, और कम है तो चालीस किलो, किलो का हिसाब से।
कम है तो चालीस पिस्तालीस किलो किलो की।
अच्छा अच्छा, छोटी मछली का कम रेट होता है,
हाँ, छोटी छोटी मच्छी हो इसका कम रेट हो।
कम रेट होगा। हाँ, हो गया काम। जरा सी गलती महंगी पड़ गई, शूज गिले। ये एक और आया। कितनी हुई आज मछली?
दस पंद्रह।
दस पंद्रह हो गई है। नहीं, दस पंद्रह क्या किलो? नहीं, दस पंद्रह मछली।
हाँ,
ओह, कितना किलो हुआ होगा?
किलो दस किलो होएगा।
दस किलो हो गया, फिर ठीक है यार। तो छोटी मछली बड़ी है?
छोटी है।
छोटी है, तो फिर तो चालीस पचास रुपए का रेट है। अचानक से समंदर की लहरों की ऊंचाई बढ़ गई है और पानी जो साइकिल से बहुत दूर था अब साइकिल के टायर तक आने लग गया है। आप देखना थोड़ी देर में, ये देखिए एकदम टायर के नज़दीक तक आ रहा है अभी। सोचता हूँ साइकिल पीछे कर लूँ, इससे पहले कोई बड़ी लहर आए और खींच ले जाए। यहाँ पर लोग मछलियाँ पकड़ रहे हैं, नदी और समंदर का संगम है यहाँ पर। तो बैक वाटर के पुश की वजह से मछलियाँ समुद्र में जाती जाती वापस आ जाती हैं और इनको मौका मिल जाता है मछलियाँ पकड़ने का। तो अच्छी खासी बड़ी मछलियाँ हैं जो इस नदी के पानी के साथ बहकर यहाँ तक आ गई हैं। लो जी, मेरा अंदाज़ा ठीक निकला। ये भाई ने मेरे को बुला के बोला कि साइकिल ऊपर ले लो, पानी का लेवल बढ़ जाएगा अभी, या बढ़ रहा है, तो मैं साइकिल को ऊपर ले लेता हूँ। लो जी दोस्तों, करीब आधा घंटा यहाँ रुकने के बाद अब मैं बढ़ूंगा वापस madhavpur beach की तरफ। रेत में खूब जोर आजमाइश हो रही है। <laughs> खतरनाक है यार, बाप रे, कैसे बढ़ेगी आगे देखना पड़ेगा। चलो, गीली रेत में तो और भी मुश्किल हो रहा है, धंस जाता है पहिया अंदर। ओ, खतरनाक। <laughs> भाई भी हंस रहा है मेरे को देख के। आओ जी, लो जी, गीली रेत से तो निकल आया, अब सूखे में बढ़ते हैं आगे। और बढ़िया। <laughs> या ऐसे ही पागलपन होता है अपने साथ।
खूब जोर लग रहा है, थक गया मैं। जिधर धक्का लगाता हूँ उधर नहीं कहीं और जाती है। Oh God. बाप रे, आधा ही आया, आधा और जाना है। ऊपर जाके मिलता हूँ। सांस फूल गई इतनी जल्दी। खूब सांस फूली है। चलो हेलो जी, रेत से मैं बाहर आ गया हूँ, पर टेक्निक समझ में आ गई गलती करके। और टेक्निक ये है कि भाई हाँ, टायर अगला जो है ना उसमें वेट मत डालो, उसको ऊपर उठा लो और फिर सीधी चली जाएगी साइकिल। हाँ हो। देखिए वो जगह पे था मैं, ये शिवलिंग के सामने और ये वो मंदिर है और वो समंदर सामने। कमाल की चीज़ देखो आप, ऊपर एक छोटी सी काली बदली है और वो बरस रही है, बूंदें गिर रही है यहाँ पे। मैं सोचता था माधवपुर बड़ा बिजी सा बीच होगा, बहुत बड़ा होगा, पॉपुलेटेड होगा, क्राउडेड होगा, पर ये तो बहुत शांत सा लग रहा है। देखिए दो चार शॉप्स हैं, ऊँट के अड़े आप कर सकते हो और कोकोनट वाटर मिलता है और कुछ भी नहीं है। बस ये सड़क है, लग ही नहीं रहा है मैं माधोपुर पहुंच गया हूँ। अच्छा, इस तरफ जो खेत है ना दूर तक, उनमें पानी भरा हुआ है और हर साल यही होता है। तो इस वक्त यहाँ कोई फसल नहीं होती, पानी सूखने के बाद यहाँ के लोग इस खेतों में फिर से फसल उगाते हैं। माधोपुर की एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है श्री कृष्ण भगवान और रुक्मती की, रुक्मणी की। थोड़ी देर में आपको सुनाऊंगा। अभी अपडेट ये है कि अजय भाई हैं जो बर्ड्स को हेल्प करते हैं, इंजर्ड बर्ड को ट्रीट करते हैं। उनके साथ सोच रहा हूँ जाकर के एक बार मिलूँ। तो कल उनके बारे में मुझे मामा पागल आश्रम के जो एक दोस्त है उन्होंने बताया था, उनसे व्हाट्सएप पे बात हुई है, बस उनके पास पहुंचते हैं, मिलते हैं, उनके ऐसे काम करने वालों के साथ मिलना बनता है। और फिर मैं आपको कृष्ण भगवान और रानी रुक्मणी की कहानी सुनाऊंगा कि क्या रिश्ता है माधोपुर, कृष्ण भगवान और रानी रुक्मणी में।
यहाँ से निकल रहा हूँ, डिसाइड ये हुआ है कि साइकिल लेके पहले Osho आश्रम जाता हूँ, वहाँ साइकिल रखेंगे और उसके बाद अजय पहुँच जाएंगे अपने हॉस्पिटल में, फिर वहाँ के उनका एक छोटा सा इंटरेक्शन, एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करेंगे, फिर साइट सीइंग के लिए भी निकलना है आज। सो, इस वक्त जा रहे हैं Osho आश्रम और करीब आधा किलोमीटर हम लोग चल के अंदर टर्न लिया हमने लेफ्ट साइड पे। गलियाँ हैं माधोपुर की। तो मेरे साथ पंकज हैं सामने बाइक पे, ये मेरे को पहले आश्रम लेके जा रहे हैं, फिर एक बार शहर घूमने इनके साथ चलूँगा मैं। देखते हैं कौन कौन सी जगह यहाँ घूमने को। ये आश्रम है, शुरू हो गया। ओ, और welcome centre का है। ओके, बात कर लेंगे, कोई कमरा है तो कमरा ठीक है, नहीं तो कहीं अंदर खड़ी कर देंगे।
ना ना।
हाँ ठीक है। ये पूरा आश्रम है, ये है ना स्वागत केंद्र, कोई नहीं यहाँ पे। ओके, स्वागत केंद्र लेफ्ट में था पर कोई दिखा नहीं। थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं अभी। भाई गियर स्विच नहीं हो रहा है, कोई दिक्कत है, ट्यूनिंग करनी पड़ेगी। लो जी, हम धीरे धीरे पहुंच रहे हैं अंदर आश्रम की तरफ। madhavpur beach दिखता कुछ ऐसा है, सामने सनसेट हो रहा है, तो सनसेट देखने के लिए आप लोग madhavpur beach आ सकते हैं, ये एक अच्छा ऑप्शन आपके पास है। और इवनिंग में आपको अलग अलग तरह की एक्टिविटी यहाँ देखने को मिलती है, जैसे कि कैमल राइड आप कर सकते हैं, फोर स्कूटर राइड आपके पास ऑप्शन है, और स्नैक्स और खाने पीने की बहुत सारी आइटम्स भी आपके लिए अवेलेबल हैं। इवनिंग में यहाँ काफ़ी चहलकदमी रहती है, बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ शाम को अपने परिवार के साथ आते हैं और मुझ जैसे लोग अपनी साइकिल के साथ। तो आपको बहुत अच्छा लगेगा यहाँ आकर के। ठंडी हवा है, सनसेट सामने हो रहा है, उसके रंग समुंदर में बहुत अच्छे दिख रहे हैं। पता नहीं क्या बात है, लेकिन समुंदर का रंग इस वक्त सिल्वर कलर का है। नाइस वन।
तो दोस्तों सात बज चुके हैं, सनसेट हो चुका है, अब बारी है वापसी की, चलते हैं वापस। मेरे ख्याल आज के एपिसोड में इतना ही है, यहीं पे एंड करते हैं। तो दिन भर में जो एक हुआ है वो एक बार मैं आपको बता दूं। तो सुबह मैं उठ कर के मामा पागल आश्रम से निकला और करीब एक घंटे में पहुंच गया था यहाँ पर। यहाँ करके मैं Osho आश्रम में रुकना चाह रहा था, लेकिन किसी वजह से अरेंजमेंट हो नहीं पाया क्योंकि नवरात्रि का टाइम है और इन दिनों में बहुत सारे लोग यहाँ पर आकर के रहते हैं, तो रहने का अरेंजमेंट हो नहीं पाया। फिर हिरेन भाई ने एक होटल में मेरी बात की, तो उसमें रुकने वाला हूँ, पैसा मुझे कोई देना नहीं है। कल मैं उठ करके साशनगिर के लिए निकलूंगा, रूट फाइनल हो गया है। तो अगर आपने पुराना एपिसोड नहीं देखा है जिसमें जिसमें मैंने आपको मामा पागल आश्रम की पूरी कहानी बताई थी, पागलों से मिलवाया था, तो ये ऊपर की तरफ है। पूरी सीरीज आप देखना चाह रहे हैं तो ये नीचे की तरफ है। और जिन जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया इस पूरी ट्रिप पे, उनके नाम मैंने यहाँ नीचे दिए गए हैं, तो सपोर्टर ऑफ the week में पढ़ लीजिए।